बारत और चीन की सीमा पर जिस तरह का गतिरोध पिछले दिनों में बढ़ा है जिस तरह का धोका चीन ने भारती सेनी को खुदिया है उसके बाद और उससे पहले भारत को अपनी सीमाओं की सुरक्षा के लिए उस पर कड़ी निगरानी रखने के लिए जोन्स की जरूरत पढ़ती रही है चीन ने भी भारत पर नज़र रखने के लिए जोन्स की तेनाती की है अब गंभीर हालात में भारतिय सेना को ज्यादा से ज्यादा जोन्स के इस्तिमाल के लिए कहा गया है तो इसके लिए चीन और भारत ने LAC की निगरानी के लिए कुछ ड्रोन्स का इस्तिमाल शुरू किया है भारतिय सेना अपने भरोसे मन क्वाड कॉप्टर का इस्तिमाल LAC पर कर रही है इसकी क्षमता भले सीमित है लेकिन इलाके का क्लियर कवरिज देने में ये ज्रोन सक्षन है एक निश्चित उचाई पर जाकर ये पूरे एरिया को स्कैन कर सकता है इस क्वाड कॉप्टर में दिन और रात के अलग-अलग क्यामरा लगे है इसे मुख्य रूप से infantry battalions यूज करती है दुश्मन के तैनाती के जनकारी पहले ही दे देता है क्वाड कॉप्टर क्वाड कॉप्टर के लावा इसराईल ने भारत को हिरॉन के नाम से एक ऐसा जोन दिया है जो लंबे वक्त के इस्तिमाल के लिए सबसे खास है रणनीती ग्रूप से एहम missions में इसका इस्तिमाल होता है सेना के उत्तरी कमान इसका इस्तिमाल कर रही है इसकी खासियत ये है कि 35,000 फीट तक की उचाई से नज़र रखता है इसमें 45 घंटे का बैटरी बैक अप है 1000 किलोमेटर तक की रेंज को हिरॉन कवर कर सकता है हिरॉन के सेंसर्स रियल टाइम में डेटा भीजते हैं यानि कि किसी भी तरह के इलाके में इंटेलिजन्स, विलांस और टार्गेट, एक्विजिशन को इस जोन के जरीए अंजाम दिया जा सकता है कवरिज की बात करें तो ये इतना तेज है कि ये बिना LSE पार करें ही चीनी सेना के ठिकानों का पता लगा लेता है डारेक्ट लाइन ओफ साइट या फिर सेटलाइट कम्मुनिकेशन की मदद से ये चलता है वही चीन की बात करें तो माना जा रहा है कि कोविट नाइटीन से निपटने के लिए थर्मल इमेजिंग टेकनोलजी से लेस मेविक टू एंटरप्राइज ड्रोन्स का इस्तिमाल किया गया माना जा रहा है कि बार्डर पर भी चीन अपने इसी ड्रोन का इस्तिमाल कर रहा है इसके अलावा AR-500C चीन का पहला अनमान हेलिकॉप्टर है जिसे पठार वाले इलाकों में उडने के लिए डिजाइन किया गया था 5000 मीटर तक की उचाई पर उडने वाला ये ड्रोन 5 घंटे तक का बाक अप देता है उचाई से फाइरिंग करने में भी ये सक्षम है माक्सिमम स्पीड 170 किलोमीटर प्रती घंटे की है अब बात करते हैं चीन के विंग लूंग आम ड्रोन की जो की दो वर्जिन में आता है वर्जिन वन में दो लेजर गाइड़ बम या मिसाईल ले जाने में सक्षम होता है लेकिन जो इसका एडवांस्ड वर्जिन है विंग लूंग 2 वो अपने साथ 12 मिसाईल या बम ले जा सकता है मेडियम अल्टिट्यूड और इंडियॉरंस वाला ये ज्रोन दिन और रात दोनों वक्त का डेटा जुटा सकता है करीब 22,000 फीट तक जाने वाला ये ज्रोन 32 घंटे का बैक अब भी देता है